Hello friends, welcome to ultimate physics. आज हम क्लास ट्वेल्थ बोर्ड का 2013 का जो previous year का पेपर है वो सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है। तो देखो आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है 2013 का, वो है write any two properties of electric field lines. अगर हिंदी में बोले तो विद्युत क्षेत्र रेखाओं के कोई दो गुण लिखिए। तो आप सभी जानते हो इलेक्ट्रिक फील्ड जो लाइंस होती है वो एक दूसरे को कट नहीं करती, विद्युत क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे को परस्पर नहीं काटती, या फिर हम बोल सकते हैं electric field lines never intersect to each other. यह पहली प्रॉपर्टी हो गई। अगर दूसरी प्रॉपर्टी देखें तो हम क्या होती है, ये हमेशा पॉजिटिव चार्ज से तो क्या होती है, ओरिजिनेट होती है, और नेगेटिव चार्ज पे क्या होती है, टर्मिनेट होती है, धनावेश से निकलती है और ऋणावेश पर समाप्त होती है, ठीक है। चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। क्वेश्चन सेकंड क्या है आपका, समविभव पृष्ठ को परिभाषित कीजिए। समविभव पृष्ठ क्या होता है, डिफाइन इक्विपोटेंशियल सरफेस। क्या होता है बच्चों समविभव पृष्ठ? इलेक्ट्रिक फील्ड में एक ऐसा पृष्ठ जिसके सभी पॉइंट्स के ऊपर, जिसके सभी पॉइंट्स के ऊपर आपका पोटेंशियल क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। आप इसके ऊपर बहुत सारे पॉइंट्स ले लो, ए बी सी डी, उन सभी पॉइंट्स के ऊपर पोटेंशियल क्या होना चाहिए आपका, सेम होना चाहिए। उस सरफेस को हम क्या बोलते हैं, इक्विपोटेंशियल सरफेस। विद्युत क्षेत्र में एक ऐसा पृष्ठ जिसके सभी बिंदुओं पर विभव का मान समान होता है, क्या कहलाता है, समविभव पृष्ठ। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपको दिया हुआ है x equals to four ohm, y equals to forty eight multiply ten to power minus eight ohm metre के चालकों की लंबाई आदि करने पर x व y के लिए संगत मान लिखिए। इंग्लिश में बोले तो write the corresponding values of x and y for which the length of conductors x equals to four ohm, y equals to four eight into ten to power minus eight ohm metre are reduce to half. चलो सबसे पहले देखो बच्चों यहाँ x और y है क्या। यहाँ पे x यहाँ पर किसी कंडक्टर का रेजिस्टेंस शो कर रहा है और y यहाँ पर क्या शो कर रहा है, रेजिस्टिविटी, राइट। यहाँ से देखो आपको यूनिट देखनी होगी, यूनिट क्या है ओम मीटर और यहाँ यूनिट क्या है ओम। इट मीन्स x यहाँ पर रेजिस्टेंस है और y यहाँ पर रेजिस्टिविटी है। X यहाँ पर प्रतिरोध है और y यहाँ पर प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध है। अब हम जानते हैं we know that resistivity doesn't depend on the length and cross section area of conductor. So आप लेंथ को चाहे हाफ कर लो, क्रॉस सेक्शन एरिया को कैसे ही इंक्रीज या डिक्रीज कर लो, Y की वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होगी। सो y की वैल्यू आप ऐसे कैसे पुट करोगे वापस, ठीक है। बट x की वैल्यू क्या रहेगी हमारी, अगर लेंथ को हम हाफ कर देते हैं तो r इक्वल्स टू क्या होता है, rho into L upon A. So अगर लेंथ आपने हाफ की है तो रेजिस्टेंस भी हाफ हो जाएगा। तो मैंने दोबारा से क्या वैल्यू लिखने वाले हम, x equals to two ohm and y equals to as it is forty eight multiply ten to power minus eight ohm metre, right. चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। दिए गए चित्रों में बिंदु P पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की दिशा क्रॉस डॉट के रूप में लिखनी है हमें। In a given diagram write the directions of magnetic field produced at point P in form of cross and dot. चलो हमें यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करने वाले जो रूल्स है वो अप्लाई करने होंगे। फर्स्ट डायग्राम में हमें यूज़ करना पड़ेगा राइट हैंड रूल। आप क्या करो, ये वाला एरिया है यहाँ पे देखो, ये तो एक सीधा वायर हो गया, यहाँ पे देखो आपको दिख रहा होगा साइडों के अंदर वायर के ऊपर ही पॉइंट आ रहा है, तो इन पॉइंट्स, इन साइड्स की वजह से, इन एलिमेंट्स की वजह से पॉइंट पी पर कोई इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन नहीं मिलेगी। बट हमारे पास में ये वाला जो एक लूप बना हुआ है, हाफ लूप, ठीक है, उसकी वजह से हमें पॉइंट पी पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देखने को मिलेगी। वो डायरेक्शन कैसी होगी, आप अपने पॉइंट पी पर अंगूठे को इन साइड नीचे की तरफ रखो और अंगुलियों को आप ए से बी की तरफ रोटेट करो, तो आप खुद देखो अंगूठा किस तरफ है, नीचे की तरफ, और नीचे की तरफ है तो हमने यहाँ पे क्या लगा दिया, क्रॉस। इसी तरह से हम यहाँ क्या करेंगे, पॉइंट पी की तरफ आप अपनी चारों अंगुलियों को, चारों फिंगर्स को इस तरह रखिए और अंगूठे की जो डायरेक्शन है वो हमारे यहाँ पे करंट की डायरेक्शन को शो करेगी। तो आपके जो पाम है उसके ऊपर एक टेंजेंट ड्रॉ कीजिए या एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कीजिए, सॉरी परपेंडिकुलर ड्रॉ जैसे करते हैं तो उसकी डायरेक्शन किधर है, अपवर्ड डायरेक्शन में। तो यहाँ पे डायरेक्शन क्या हो जाएगी, अपवर्ड डायरेक्शन, ऊपर की तरफ आ जाएगी, यहाँ पर डाउनवर्ड नीचे की तरफ हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ क्वेश्चन नंबर फाइव पे, write Faraday's law of electromagnetic induction. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होना चाहिए फेराडे ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के लिए एक रूल दिया था जो आपको पता होना अगर हमारे पास में कोई भी इलेक्ट्रिक सर्किट है, अगर उससे रिलेटेड फ्लक्स में चेंजेस होता है तो इस लूप के अंदर इलेक्ट्रिक करंट या ईएमएफ जनरेट होता है। यही फेराडे का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है। If there is a changes in a magnetic flux related to electric circuit, then there is induced an electric current or EMF, that is called Faraday's law of electromagnetic induction. अगर हिंदी में बोले तो हिंदी में बोले तो किसी भी लूप से संबंधित अगर चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उस लूप में एक विद्युत धारा प्रेरित होती है या विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, फेराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाओ। किसी प्रत्यावर्ती परिपथ में आरोपित वोल्टता 220 वोल्ट है। यदि R equals to eight ohm, X L और एक्स सी की वैल्यू आपको सिक्स ओम दी हुई है, तो निम्न का मान लिखिए, वोल्टता का वर्ग माध्य मूल मान और परिपथ की प्रतिबाधा। In an alternating circuit applied voltage is 220 volt. If R equals to 8 ohm, XL X equals to 6 ohm, then write the value of the following: root mean square value of voltage and second one is impedance of the circuit. चलो देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ध्यान रखना, आप लोगों को एक चीज़ पता होना चाहिए, हमारे जितने भी इलेक्ट्रिक सर्किट होते हैं उन पे आप जो भी एसी सप्लाई प्रोवाइड करवाते हो तो उनकी जो रीडिंग होती है वो हमेशा क्या होती है, आर एम एस वैल्यू होती है। ये अच्छी तरह से नोट डाउन कर लेना बच्चों। आपके सर घरों में जो भी सोर्स है, लाइट सोर्स है, ठीक है, कोई भी इलेक्ट्रिक सर्किट है, लाइट सोर्स वगैरह, उसको करंट आप जो भी वोल्टेज वगैरह प्रोवाइड करवाते हो तो हमेशा कौन सी वैल्यू रीड करता है, आर एम एस वैल्यू रीड करता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वोल्टेज की जो आर एम एस वैल्यू वो हमारी 220 ही होगी। कितनी होगी, 220 वोल्ट। फिर सेकंड वन में क्या पूछा है, परिपथ की प्रतिबाधा, it means impedance of circuit पूछा है। अब आपको इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, impedance of circuit Z equals to होता है root R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर, राइट। तो आप खुद ही वैल्यू पुट कर लीजिए यहाँ पे, R square sixty four plus X L minus X C कितना हो गया ज़ीरो, और सिक्सटी फोर का रूट कितना हो गया एट, और यूनिट क्या होगी इम्पीडेंस की एट ओम। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, इम्पीडेंस एट ओम, राइट। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। Write Gauss law for magnetism in the form of Maxwell equation. Maxwell की इक्वेशन में आपको गाउस लॉ लिखना है मैग्नेटिज्म के लिए। तो मैग्नेटिज्म के लिए गाउस लॉ क्या था, कोई भी आपका क्लोज सरफेस है उससे रिलेटेड जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो क्या होता है, zero, right. The magnetic flux related to a close surface is equals to zero. और ये रूल क्या शो करता है कि आपके जो डाइपोल्स होते हैं वो हमेशा पेयर में होते हैं, कभी भी सिंगल एग्जिस्ट नहीं करता। ठीक है, हिंदी में बता देता हूँ मैं।
किसी भी बंद लूप से या बंद पास से निर्गत कुल चुंबकीय फ्लक्स का मान शून्य होता है। ठीक है, सेकंड पॉइंट इसका क्या है, one upon root mu naught into epsilon naught की वैल्यू का मान आपको पता होना चाहिए। ये स्पीड ऑफ सनलाइट का फॉर्मूला है, C equals to one upon mu naught into epsilon naught. और सनलाइट की स्पीड आप लोगों को पता होनी चाहिए कितनी होती है, three into ten to power eight metre per second, right. Sunlight जो है उसकी स्पीड क्या हो गई हमारी, three into ten to power eight metre per second, वही इसकी वैल्यू होगी। Next question number eight, which type of lens is use to correct astigmatism. It means अबिंदुकता दोष को संशोधित करने के लिए किस प्रकार लेंस प्रयोग करते हैं हम, आपको पता होना चाहिए सिलेंड्रिकल टाइप का लेंस हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। सिलेंड्रिकल लेंस कौन सा बच्चों, सिलेंड्रिकल लेंस, बेलनाकार लेंस। बच्चों वीडियो बहुत लंबा हो रहा है तो आप, मैं क्वेश्चन आपको दिखा देता हूँ, आप खुद सॉल्व करना। बाकी जो क्वेश्चन होंगे हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। देख लो बेटा, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन घटना को परिभाषित कीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन आपका ये डीके वाला है, रेडियो एक्टिविटी से है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपका लॉजिक गेट से है, ठीक है बच्चों। आपको इस गेट को समझाना है कौन सा गेट है, पी और क्यू दोनों जो गेट, पी पी तो आपको लॉजिक गेट दिया हुआ है और क्यू में आपको इंडेक्स दी हुई है या जो आपकी टेबल दी हुई है उससे आपको गेट को पहचानना है, और इसमें आपको सिंबल दिया हुआ है उससे गेट को पहचानना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है जो कि आपका कम्युनिकेशन से है। जब हम स्पेस जो आपका कम्युनिकेशन होता है एल ओ एस इसमें निकालते हैं, फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। एल ओ एस जो लाइन ऑफ साइट होती है वो होती है under root two R H T plus root अलग से लगाते हैं हम, यहाँ पे एक दोबारा लिख देता हूँ मैं। एल ओ एस जो होती है वो होती है root two H T R plus root two R H R. ये जो हाइट है ये ट्रांसमीटर की है, ये जो हाइट है ये रिसीवर की है, ठीक है। ये भी आपका कम्युनिकेशन का ही है। और कम्युनिकेशन में भी कौन सा आपका जो रिसीवर का ब्लॉक आरेख है वो, इसमें फर्स्ट आपका जो ब्लॉक डायग्राम होता है या ब्लॉक होता है वो एम्पलीफायर होता है, दूसरा जो ब्लॉक होता है वो आपका आईएफ स्टेज होता है, थर्ड आपका डिटेक्टर, फोर्थ आपका एम्पलीफायर। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, आईएफ स्टेज, क्या आ जाएगा बच्चों, आईएफ स्टेज।
ठीक है, इसी तरह से आप क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को भी कर सकते हो। ये मीटर ब्रिज का है, balance condition P by Q equals to R by S A. जहाँ तक मुझे लग रहा है इसका आंसर हो जाएगा टेन फोर बाई फोर्टी, ये हो जाएगा आपका one by ten, one by ten sixty, इसका आंसर आ जाएगा आपका सिक्स ओम। इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी सिक्स ओम। ट्राई कीजिएगा इसको एक बार। ये आपका रेजिस्टेंस वाला है, जब हम यहाँ पे बीच में की को कनेक्ट कर लेंगे तब ये दोनों आप सॉरी ये दोनों पैरेलल में, ये दोनों पैरेलल में, फिर सीरीज कॉम्बिनेशन लगा देंगे। और जब ओपन है तो आपके ये दोनों सीरीज में है, ये दोनों सीरीज में है, फिर इनका जो रिजल्ट आ जाएगा वो पैरेलल में हो जाएगा। इस तरह हम इसका आंसर कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आपका वही किरचॉफ का फर्स्ट लॉ, जिसको आप जंक्शन लॉ या संधि नियम भी बोलते हैं, वो बना के आपको व्हीटस्टोन जो व्हीटस्टोन ब्रिज का जो डायग्राम है, सर्किट डायग्राम, वो बना के और ज़ीरो जो डिफ्लेक्शन है उसको, उसके लिए जो आपको हम कंडीशन शो करते हैं वो कंडीशन आपको निकालनी है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन न्यूमेरिकल है, वेरी सिंपल न्यूमेरिकल। ये भी आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वाला चैप्टर से है, जिसमें आपको पता होगा ई इक्वल्स टू होता है सी बी। तो यहाँ से उसने बी की वैल्यू पूछी तो बी इक्वल्स टू क्या हो गया ई बाई सी। और ई की वैल्यू आपको कितनी दी है, ई की वैल्यू दी है नाइन पॉइंट थ्री। तो डिवाइडेड करेंगे हम three into ten to power eight, three से इसको आप कट करोगे तो कितना हो गया three point one into ten to power minus eight. और आंसर क्या हो जाएगा, दोबारा से लिख देता हूँ मैं, three point one into ten to power minus eight tesla. Okay, next question number seventeen है, ये हमें क्या करना है, मैचिंग करनी है। मैचिंग पहले हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए बताता हूँ। Mu equals to tan I P ये होता है Brewster law, one upon mu equals to one upon sine I C पूर्ण आंतरिक परावर्तन, mu equals to sine I upon sine I C that is Snell's law. और ये आपका प्रिज्म के लिए अपवर्तनांक वाला फॉर्मूला हो गया। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों आ जाओ, mu equals to tan I P ये क्या होता है आपका Brewster law, one upon sine I C total inter reflection, mu equals to sine I upon sine R क्या हो गया Snell's law, mu equals to sine A plus delta M, ये आपको पता होना चाहिए प्रिज्म के लिए जो ग्लास उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला है। या आपको क्वेश्चन नंबर एटीन में कुछ डेफिनेशन है जो सिंपल सी है, work function and stopping potential. Numerical question number nineteen, four hundred volt से आपको इलेक्ट्रॉन्स को एसिलेट किया गया है तो उसकी वेवलेंथ हमें फाइंड आउट करनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, लेमडा इलेक्ट्रॉन्स के लिए जो डी ब्रोगली वेवलेंथ वो कितना होता है twelve point two seven divided by root V. तो यहाँ पे रूट वी की वैल्यू हमारे पास में कितनी हो गई फोर हंड्रेड, कितनी है twelve point twenty seven divided by root four hundred, और रूट फोर हंड्रेड का आपका रूट कितना हो जाएगा ट्वेंटी, कितना हो गया? ट्वेंटी। अब ट्वेल्व पॉइंट टू सेवन से आप जैसे डिवाइड करते हो तो ये हो गया सिक्स पॉइंट वन थ्री, तो आंसर हो जाएगा zero point six one three angstrom, right. तो नेक्स्ट चलो, अब आपके थोड़ा ये लास्ट टाइप के क्वेश्चंस हो गए। तो ये पी एन जंक्शन डायोड वाला है, फिर बायोसावर्ट वाला है। बायोसावर्ट के साथ साथ इसमें क्वेश्चन दिया है आपका जो कोई इलेक्ट्रॉन मोशन कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, तो एक जब उसके परपेंडिकुलर मोशन करता है तो उसका पाथ किस टाइप का होता है, आपको पता होना चाहिए, सर्कुलर पाथ, ठीक है। और थीटा कोण पे अगर एंटर करता है तो उसका पाथ कैसा होता है, हेलिकल पाथ, राइट। चलो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आपका ऑप्शनल इसमें शायद क्वेश्चन दिया हुआ है angle of dip. Angle of dip आपको डिफाइन करना है और एंगल ऑफ डिप का वैल्यू है ना वहाँ पर आपको करनी है जहाँ पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट इक्वल होते हैं, तो वहाँ पर आपका एंगल ऑफ डिप क्या होता है, 45 डिग्री, राइट, जहाँ पर आपके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट्स इक्वल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोर के आपको कोई टू पोस्टुलेट्स लिखने हैं हाइड्रोजन एटम के लिए। फिर नेक्स्ट हो गया आपका रेडियो एक्टिविटी वाला, उसका रूल है और उसका आपका जो भी लाइफ टाइम पूछा उसने। नेक्स्ट है आपका ट्रांसड्यूसर और बैंडविड्थ, ट्रांसड्यूसर और बैंड चौड़ाई को डिफाइन करना है। आपका एम्पियर रूल को यूज करना है और उसे एक सीधा कोई लंबा स्ट्रेट वायर है और उसको किस तरह से किया हुआ है, उसको लूप की फॉर्म में लिया हुआ है, तो उसके एक्सिस पे हमें क्या करना है, मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करना है। हाँ, उसके सेंटर पे करना है, ठीक है। सेंटर पे बच्चों तो आपको पता होना चाहिए फॉर्मूला सेंटर का कितना होता है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे B equals to mu naught into I divided by two R की जगह रेडियस कितनी दी है, ए, बस ये फॉर्मूला में डेराइव करना है। नेक्स्ट हमारा आया है मिरर से। मिरर के अंदर यू वी और एफ इनके बीच रिलेशन डिफाइन करना है, वेरी इजी। नेक्स्ट आपका rectification, rectification the process to change the AC current into DC, right. और इसके लिए आपको फिर टोटल इंटरनल सॉरी टोटल आप जो फुल वेव रेक्टिफिकेशन है उसकी वर्किंग को समझाना है और नेसेसरी डायग्राम भी बनाना है। इसके और में हमें दिया है एम्पलीफिकेशन, क्या दिया है, एम्पलीफिकेशन का क्वेश्चन पूछा है और हमें क्या करना है, सिंपल सर्किट डायग्राम बनाना है कॉमन एनपीएन ट्रांजिस्टर के लिए और उसकी सिंपल वर्किंग लिखनी है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट क्या हो गया, इलेक्ट्रोस्टैटिक गाउस लॉ से आया है और वही आपको एक इनफाइनाइट जो चार्ज सिंपल जो आपकी क्या होती है एक प्लेट होती है उसके कारण हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करना है। और साथ में एक सिंपल न्यूमेरिकल पूछा गया है, आपके पास में क्लोज लूप है, उसमें दो चार्ज गिवन है, एक है आपका टू कुलोम और दूसरा है माइनस वन कुलोम, तो टोटल चार्ज कितना हो गया प्लस वन माइक्रोकुलोम। तो फ्लक्स कितना हो जाएगा summation Q upon epsilon naught plus one microcoulomb divided by epsilon naught. आगे भी सोल्व कर सकते हो आप एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू को पुट करके। नेक्स्ट कैपेसिटर का है और इक्विवेलेंट कैपेसिटर आपको फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन वही आपका अल्टरनेट वोल्टेज या एल सी उसका फेजर डायग्राम बनाना है। और question number last and final thirty है वो इंटरफेरेंस से आया है। ओके बच्चों।